जय गुरुजी संगत जी, कैसे हैं आप सभी लोग? बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे चैनल Gurujipa Blessings में। उम्मीद करती हूँ सारी प्यारी संगत बहुत खुश होगी गुरुजी की मेहर से। और माफ़ी चाहूँगी, थोड़ा सा मेरा जो सत्संग है वो थोड़ा सा लेट आया, थोड़े फेस्टिवल्स की वजह से थोड़ा डिले हो गया था। माफ़ी चाहती हूँ आप सभी से। तो आज का सत्संग शुरू करने से पहले संगत जी मंत्र जाप कर लेते हैं। चलिए सब मंत्र जाप करेंगे पहले। ओम नमः शिवाय शिवजी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय शिवजी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा सहाय। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, आपका हर पल हर पल शुक्राना। तो संगत जी, मैं आज का अपना सत्संग शुरू करती हूँ। जैसे आप सभी को ही पता है कि गुरुजी किसी ना किसी रूप में कनेक्टिविटी में कुछ आपको ज़िंदगी में अच्छे लोगों से भी मिलवाते हैं। जैसे बुरे लोगों को वो दूर करते हैं, जो लाइफ में सिर्फ आपका फ़ायदा उठाए, आपको दुख दे, ऐसे लोगों को गुरुजी ऑटोमेटिकली धीरे धीरे करके दूर कर देते हैं। इसलिए गुरुजी, अ, ऐसे ही गुरुजी अच्छे लोगों से भी मिलवाते हैं। तो संगत जी, मेरे को एक, अ, आंटी से, एक आंटी से गुरुजी ने मिलवाया। वो कैसे मिलवाया मैं आपको बताती हूँ कि उससे मेरा एक, अ, सत्संग से भी कनेक्टेड है। मैं आपको बताती हूँ कि काफ़ी टाइम से, अ, जैसे बहुत टाइम से ना मैं, अ, आप, मैंने आपको बताया था कि मैं मेट्रो में आना जाना या घर पे भी जब भी, भी काम करती हूँ, खाना बनाती हूँ, तो मैं सत्संग ही चलाती हूँ। मैं म्यूज़िक सुनती नहीं हूँ, मेरा म्यूज़िक सुनने का मन ही नहीं करता। कभी गुरुजी अगर माइंड में डाल दें कि चल आज तू गाने सुन ले तो सुन लेती हूँ, वरना ज़्यादातर मेरे को सत्संगी शब्द और मंत्र जाप मैं सुनती हूँ। तो आपको मैं बताती हूँ संगत जी, कुछ टाइम से मैं एक सत्संग, अ, बहुत बार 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 वो ऑटोमेटिकली मेरे सामने आ जाता। मतलब मैं, अ, ये नहीं है कि मैं टाइटल पढ़ूँ या उसके बाद मैं क्लिक करती थी, ऐसा नहीं है। जैसे मेट्रो में चला लिया या ऑफिस में बैठे सुन लिया या घर पे चला लिया, तो एक सत्संग जो था वो मेरे को गुरुजी ने कम से कम नहीं तो अगर मैं आपको बताऊं सात से आठ बार से भी ज़्यादा सुनवाया, या इतना तो सुनवाया ही होगा, सेवन टू एट टाइम्स। और मुझे उन आंटी की आवाज़ इतनी याद हो गई थी, वो, आ, उनका शायद वो रेनू आंटी, आ, उन, मुझे नाम तक याद हो गया है, रेनू आंटी का सत्संग था वो। अ, मुझे, अ, मतलब आवाज़ तक उनकी, अ, याद हो गई थी कि अच्छा ये उन्हीं का सत्संग है जो थोड़े वक्त पहले मैंने सुना है। मैं ऐसा मतलब अपने आप से बोलती थी, मैं कह, और मैं गुरुजी से कहती थी, गुरुजी आप मुझे बार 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 ये सत्संग सुनवाते हैं, क्या रीज़न है इसका, कि इसके पीछे क्या है। वही है ना कि हम लोग संगत जी अपना दिमाग बहुत ज़्यादा लगाते हैं। तो मैंने भी गुरुजी से सवाल पुटअप किया, मैं माफ़ी चाहूँगी गुरुजी कि मैंने आपसे सवाल करा। आप तो कहते हैं कि दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, जो क-, जो हो रहा है उसे होने दो। तो संगत जी मैंने <coughs> सॉरी सॉरी संगत जी, थोड़ा मेरा गला ख़राब हो रहा है।
तो संगत जी मैंने ना जैसे काफ़ी बार गुरुजी ने मुझे उन आंटी का सत्संग सुनवाया। तो अब कई बार अब मैं कभी भी ये थोड़ा ना हम देख के सुनते हैं कि भाई क्या क्या सुनना है क्या नहीं, हम तो बस चला देते हैं, मैं चला देती हूँ। तो जो जेन्युइन मतलब वो हैं जिनके सत्संग लगते हैं कि हाँ उनके खुद के ओरिजिनल हैं। तो आपको तो पता ही है आजकल किस तरीके के यूट्यूब पे चल रहा है कि हर कोई आ, मतलब खुद ही रीड करने लग जाता है, आपको पता ही है। बट गुरुजी ने ऑटोमेटिकली चलवाए कभी भी। तो एक ही सत्संग मेरे को बहुत बार सुनवाया और पीछे महीने महीनों तक सुनवाया ये मेरे को कि सत्संग चल रहा है चल रहा है चल रहा है। और जैसे मैं उन आंटी की जैसी आवाज सुनती मैं समझ जाती अच्छा ये अब उन आंटी का सत्संग है दोबारा से। तो अब जैसे उनके सत्संग में कुछ इस तरीके का था, मैं आपको शॉर्ट में बता देती हूँ कि उनके सत्संग जो होता है वो होता है जैसे उनके आर्मी में जुड़े हुए हैं, डिफेंस में जुड़े हुए हैं। डिफेंस का जो गवर्नमेंट का होता है आपको पता है वो सारा आर्मी लोगों का होता है, ठीक है। तो ये उनका पूरा सत्संग होता है, वो किस तरीके से क्या होता है वो सारा था। तो थोड़े महीनों पहले ही मेरे को आ, न, मतलब ऑन the way मेरे को जो जो मैं अभी अभी आपको बताया कि एक बहुत अच्छी आंटी से मिलवाया जो गुरुजी की 2010 से वो संगत रही हैं, जिनके बारे में मैं आपको बता रही हूँ कि बस गुरुजी ने मेरे को मिलवाया जो 2010 से गुरुजी से जुड़ी हुई हैं। तो आ, मैं जैसे मेट्रो से उतरती आ, मेट्रो से उतरी शाम को, और <coughs> वही है कि शेयरिंग ऑटो लेना होता है घर पहुंचने के लिए शाम को आफ्टर ऑफिस। तो एक बार बैठे, दो बार बैठे तो चलो वो लगता है कि हाँ कोइंसिडेंस है भाई डेली का रूट वही जाने वाला है, हम मेरे रास्ते से ही जाने वाला है, तो डेली की कई बार शक्लें हमें मिल जाती हैं। बस में भी कई बार लोग टकरा जाते हैं, मेट्रो में भी टकरा जाते हैं कि अच्छा वही रूट है, तो भाई ऑफिस जब उनका आसपास होता है तो डेली के वही रूट पे आपको पता है संगत जी कि बहुत से लोग ऐसे मिल जाते हैं। तो एक दो बार वो आंटी दो तीन बार मेरे को ऐसे मिली, एक ही ऑटो में मिल गई, ज्यादातर तो वो उसी ऑटो में, जो ऑटो मैं रोकूं तो उसी में मिल जाए। ये भी आप देखिए कि ऑटो तो शेयरिंग वाले काफी सारे होते हैं, कई बार दो भी होते हैं, कई बार चार पांच भी होते हैं जो रेड लाइट पे खड़े हो जाते हैं, ये रेड लाइट है तो उतने में किसी को बैठना है तो वो बैठ जाए। तो और मैं भी वही उसी ऑटो में मुझे गुरुजी बिठाए जिस ऑटो में वो आंटी बैठी हुई हूँ, ठीक है। मैं जब देखूं तो वो मुझे स्माइल दें, मैं भी उनको स्माइल पास करूं, हेलो आंटी ऐसे करके। तो अब मेरी आदत क्या है संगत जी कि मैं स्ट्रेंजर लोगों से ज्यादा बात नहीं करती। मैं मेरा नेचर बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। किसी बहुत लोग होते हैं ना फ्रैंक होते हैं, बहुत ज्यादा बोलने लग जाना, मैं नहीं करती। मैं बहुत जल्दी ओपन किसी के साथ नहीं होती। तो that's my nature कि मैं नहीं इतनी जल्दी किसी से स्ट्रेंजर लोगों से ओपन नहीं होती, कहीं भी ऐसे मेरा नेचर है ये।
तो ठीक है, एक दो तीन बार मिले तो तब मेरे माइंड में इतना नहीं आया। उसके बाद वो मेट्रो में अच्छा कभी मैं जाऊँ तो फिर आगे चल के वो मेट्रो में दिखने लगी, मिलने लगी। मैंने कहा चक्कर क्या है? फिर मेरे को कहीं ना कहीं आ, मेरे को ऐसा लगा, मैंने कहा नहीं नहीं गुरुजी, दो जब जो जब तीन चार बार ये चीजें हो गई ना संगत जी, तो मेरे को लगा नहीं गुरुजी अब तो कोई कनेक्शन है। क्योंकि आपको पता है संगत जी कि गुरुजी की रजा में जब गुरुजी अपने चरणों में ले लेते हैं, वो अपने से कनेक्ट कर लेते हैं, तो सारी चीजें उन्हीं के अकॉर्डिंग चलती हैं। हम कुछ नहीं करते, हम जस्ट एक वो लगा लगा लीजिए एक माटी का पुतला है जो है गुरुजी हमें हर तरीके से लीड करते हैं, वही चला रहे हैं, ठीक है। तो जब मेट्रो में भी फिर मिलने लगी, दिखने लगी, तो मैंने कहा कि नहीं गुरुजी अब तो कुछ बात है, अब वो आप ही बताएंगे कि क्या है, ठीक है। तो मैं फिर एक बार फिर मेट्रो में जब वो मिली तो सडनली उनसे बात ही बोलती है कि आओ बेटा यहाँ बैठो। तो फिर मेरे को भी अच्छा लगा, मेरे को लगा कि ठीक है, मैं बैठी, मैंने बातचीत शुरू की संगत जी हूँ आंटी से। तो उन्होंने मेरे को क्या बताया, मैं ऐसे ही पूछा कि बेटा कहाँ काम करते हो, आप कहाँ जॉब करते हो, क्या काम है आपका। मैंने जनरली जैसे लोग पूछते लग जाते हैं जब बात करते हैं, तो मैंने उनसे जस्ट बेसिक बताया कि क्या काम है, कहाँ करती हूँ, ऐसे ऐसे करके। आप बिलीव करेंगे संगत जी कि जब मैंने उन आंटी से पूछा कि आंटी आप कहाँ काम करती हैं, तो वो न्यू बिलीव कि उन्होंने मुझे बोला कि मैं डिफेंस में काम करती हूँ। मतलब मुझे उस दिन जब उन्होंने ये नाम लिया ना कि मैं डिफेंस में काम करती हूँ, तब मुझे उस दिन ये चीज समझ में आई। मैंने कहा अच्छा गुरुजी, तो जो सत्संग आप मुझे बार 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 सुनवा रहे थे इतने महीनों से, जो ऑटोमेटिकली मेरे सामने वो सत्संग आ जाता था रेनू आंटी का, तो इसका मतलब कि वो जो कनेक्टिविटी थी वो यहाँ थी। अब इसके आगे की क्या कनेक्टिविटी है वो तो सच बताऊं तो वो तो मुझे अभी तक नहीं पता लगा, बट इतना है कि गुरुजी शायद मेरे जीवन में कुछ अच्छे लोगों को मिलाना चाह रहे थे जो आंटी और उनके हस्बैंड के रूप में मुझे मिले। तो संगत जी फिर ऐसे धीरे धीरे बात शुरू हुई, तो मतलब she is very nice, आज तो उनसे बहुत अच्छी बॉन्डिंग है मेरी। एंड <coughs> कभी कभार बात हो जाती है, एक एजड भी है, सिक्सटी इयर्स की है वो, तो मतलब मेरे जैसे पेरेंट्स नहीं है, तो आ, मुझे बहुत अच्छा लगता है कभी कभार उनका हालचाल पूछना। वो भी मेरे से पूछ लेते हैं कि बेटा तुम कैसे हो कैसे नहीं हो, सब अच्छा चल रहा है। तो it's feel very good संगत जी की मुझे गुरुजी को मैं बहुत बहुत शुक्राना करती हूँ, thanks बोलती हूँ कि उन्होंने एक आ, मतलब माँ बाप के रूप में ही सही, भले ही मेरे अपने माँ बाप ने के रूप में सही, एक बहुत अच्छे लोग मेरे जीवन में दिए कि एक अंकल आंटी दिए। और आ, कैसे गुरुजी ने कनेक्ट किया, सत्संग सुनवाया, फिर वो आंटी भी डिफेंस से निकली कि मैं डिफेंस में जॉब करती हूँ, गवर्नमेंट जॉब करती हूँ।
सिक्सटी इयर्स की वो बस होने वाली है मतलब रिटायरमेंट उनका होने वाला है। तो मतलब मैं बहुत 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 ज़्यादा शुक्राना करती हूँ गुरु पा का कि आ, मतलब गुरु जी कैसे कड़ी से कड़ी जोड़ते हैं संगत जी जो मुझे उन आंटी से मिलवाया। तो अब उन्होंने बताया कि बेटा मैं गुरु जी से 2010 से जुड़ी हुई हूँ और आ, मेरे हम लोग कभी कभार बड़े मंदिर भी चले जाते हैं साथ में। वो बोलती हैं कि जब जाए तो कभी मुझे बता देना मैं भी चल लिया करूंगी तेरे साथ। तो मैं पूछ लेती हूँ और या कई बार खुद भी बोल देती है तो हम दोनों साथ चले जाते हैं, गुरुजी बुला लेते हैं साथ में, हम क्या जाते हैं, हम गुरुजी बुलाते हैं। तो वही है संगत जी। तो आज का मेरा सत्संग यही था कि किस तरीके से गुरुजी आपके जीवन में अच्छे लोगों को भी लाते हैं जैसे बुरे लोगों को हटाते हैं वैसे अच्छे लोगों को भी लाते हैं, रास्ता कैसे बनाते हैं। तो आंटी अंकल दोनों ही बहुत अच्छे हैं, they are very very nice people, जहां तक मैं उनको जान पाई हूँ। ज़्यादा तो मिलना जुलना नहीं होता, लेकिन बस इतना है कि गुरुजी ने मिलवाया है तो गलत नहीं हो सकता, क्योंकि आपको पता है गुरुजी की किसी चीज़ पे हम शक नहीं कर सकते। वो अगर हम शक करते हैं तो गुरुजी वहीं पे हमें हमारा हाथ छोड़ देंगे, वो हमारा साथ नहीं देंगे। क्योंकि अगर गुरुजी को माना है तो दिल से माना है, दिल से मानना है, अदरवाइज वो कहते हैं कि मेरे पास आने की जरूरत नहीं है, अपने इफ और बट लेकर आते हो तो वो तो तुम रहने ही दो, फिर तो तुम मेरे पास आओ मत। और अगर आना है तो जूतों के साथ अपने इफ और बट और शक वगैरह ऐसा बाहर उतार के रहो। तो बहुत बहुत शुक्राना गुरुजी का, मैं दिल से शुक्राना करती हूँ कि मेरे गुरुजी ने, मेरे गुरु पा ने मेरे को एक, जैसे मेरे जीवन से कुछ खराब लोग निकाले, वैसे ही मेरे जीवन में कुछ अच्छे लोग भी दिए और माँ बाप के रूप में दिए। क्योंकि वाकई में ही मेरे मेरे जीवन में जब पेरेंट्स नहीं हो तो संगत जी आप समझ सकते हैं, जब पेरेंट्स नहीं होते तो कैसा लगता है। तो हर पल कई बार माँ की याद आती है, पापा की भी याद आती है। तो बट गुरु पा ने जैसे थाम लिया है तो वो तो मेरे पिता हैं, हमेशा हैं और अंत तक रहेंगे। और ये कि उन्होंने एक फिजिकल रूप में भी माँ बाप दिए, कहा कि ठीक है कभी कभार तू उनसे बात करके अपना दिल हल्का कर लिया कर। तो वही है कि आंटी और अंकल दोनों ही बहुत अच्छे हैं। मैं दिल से दुआ करूंगी कि वो दोनों, उनकी बहुत लंबी उम्र हो, स्वस्थ रहें और हमेशा अपने जीवन में खुश रहें। अंकल आंटी जो गुरुजी ने मेरे को मेरी लाइफ में दिए हैं, जिन्होंने मिलवाया है गुरुजी ने। तो जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। गुरुजी कैसे अपने बच्चों को ध्यान रखते हैं, कैसे वो कनेक्टिविटी एक एक कड़ी से कड़ी जोड़ते हैं, छोटी से छोटी चीज का ध्यान रखते हैं कि किसको किससे कहाँ मिलवाना है। आप ये देखिए, जिन चीजों को मैं कोइंसिडेंस समझ रही थी कि एक बार मिल लिए, दो बार मिल लिए, तीन बार मिल लिए कि रूट वही है, बट गुरुजी को पता था कि ये मतलब बहुत जल्द ये अंकल आंटी तेरे जीवन का एक हिस्सा बनेंगे। तो वो चीज़ मेरे को अच्छी लगती है कि एक माँ बाप के रूप में मुझे किसी को दिया, मेरे को गुरुजी ने फिजिकल रूप में दिया। तो thank you Guruji, thank you so much for this कि आपने मेरे को आ, मतलब माँ बाप जैसे पेरेंट्स दिए, आंटी और अंकल दोनों बहुत ही अच्छे हैं। सो जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, बहुत बहुत शुक्राना आपका। और एक चीज़ आपको मैं और बताती हूँ, एक बार उनके घर में कुछ छोटा मोटा कुछ उनका फ़ंक्शन था तो कुछ उन्होंने मुझे किसी हेल्प के लिए बुलाया था। तो मैं गई तो मैंने जो स्वरूप मेरे घर में है संगत जी जो नीले चोले में आपने देखा होगा मेरे व्लॉग्स में भी, सेम वही स्वरूप उनके घर में। मतलब मैं देख के इतनी खुश हुई, मैंने कहा वाह गुरुजी वाह, आपने तो दिल बाग बाग कर दिया, इतना खुश कर दिया कि जो स्वरूप मेरे घर पास है आपका वही स्वरूप उन आंटी के घर पे भी है। तो thank you so much Guruji, thank you, thank you, unlimited thank you, अनगिनत बार thank you और बहुत शुक्राना। तो संगत जी आज का सत्संग मैं ये पे समाप्त करती हूँ, नहीं तो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। Uh, मेरे चैनल का नाम है Gurujipa Blessings, please subscribe कर लीजिएगा और लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। क्या पता मेरे सत्संग से किसी को कोई आंसर मिल जाए। गुरुजी जो कहलवाते हैं मैं वही कहती हूँ आपसे। और आइए मंत्र जाप कर लेते हैं। ओम नमः शिवाय शिवजी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय शिवजी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा सहाय। जय गुरुजी, हर पल शुक्राना आपका, अनंतम अनंतम बहुत बहुत शुक्राना गुरुजी, आपका बहुत बहुत शुक्राना। संगत जी प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा प्लीज़, it's a request, क्योंकि गुरुजी जो बुलवाते हैं मैं वही कहती हूँ। और अगर मेरे बोलने में कभी कोई भी गलती हो जाए करे तो मुझे दिल से क्षमा कीजिएगा, मैं भी आपका परिवार हूँ तो मुझे दिल से क्षमा कर दीजिएगा बस। तो शुक्राना गुरुजी, आपका बहुत शुक्राना। आप लोग भी, सॉरी, आप लोग भी सब बहुत खुश रहिए हमेशा, आप हेल्दी रहिए, क्योंकि हेल्थ बहुत ज़रूरी है। जो गुरुजी आप सबको देते हैं वो चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। हम सुबह उठते हैं और हमारी आंख खुलती है और हम बिल्कुल स्वस्थ हों तो जिंदगी सबसे बड़ी मेन चीज़ जिंदगी की वही है। तो आप सभी खुश रहिए और हेल्दी रहिए, गुरुजी की मेहर से सब खुश रहिए। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी।